तो guys I am here with the brilliant case law. आपको काफी इंटरेस्टिंग ये केस लॉ लगेगा। इसमें एक रिक्शा पुलर वाले को नोटिस आता, IT notice over rupees three crore का। मतलब आप ध्यान से सुनो, एक रिक्शा जो चला रहा है उसके पास थ्री करोड़ का नोटिस कैसे आया? किसी ने उनका पैन नंबर ऑब्टेन करके टर्नओवर पे बिजनेस किया जा रहा था, GST नंबर लिया जा रहा था, बट उनको तो कुछ पता ही नहीं था। तो इसीलिए बोला जाता है जब भी आप पैन नंबर ले रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि उसका रीजन क्या है, किन किन के पास आप पैन नंबर सबमिट कर रहे हो, चेकिंग करनी पड़ती है। तो एक इंपॉर्टेंट केस है, तो प्लीज अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल बटन को प्रेस कर लेना ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। इनको डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। A rickshaw puller approach the police in Uttar Pradesh Mathura district. क्यों? क्योंकि उनको संडे को एक नोटिस सर्व किया था IT department ने और उनको बोला था कि आप ओवर रुपीज थ्री करोड़ का पे करना है आपको। नोटिस आया था। Pratap Singh, a resident of Amar colony in the Bakalpur area here, उन्होंने सबमिट की complaint at the highway police station कि मेरे साथ Fraud किया जा रहा है। Station house officer SHO Anuj Kumar ji ने बोला no case was registered on the basis of Singh complaint but the police will look into the matter. कि इस जो भी आप बात बोल रहे हो कि ये Fraud किया जा रहा है, हम इसके ऊपर देखेंगे। ये क्यों बोला? क्योंकि पहले उनकी कोई बात सुन नहीं रहा था। उन्होंने क्या किया, एक वीडियो क्लिप सोशल मीडिया पे अपलोड कर दी। Meanwhile Singh uploaded a video clip on the social media in which he narrated जो भी उसका इंसिडेंट हुआ। He said on fifteenth March उन्होंने पैन कार्ड को अप्लाई किया था जन सुविधा केंद्र इन बकलपुर। ऐसा उन्होंने इसलिए किया था क्योंकि उनके बैंक ने बोला था कि आप सबमिट करो। सब्सिक्वेंटली उनको कल फोटोकॉपी मिली of the PAN card from one Sanjay Singh, mobile number ये है। सिंस वो इलिटरेट है, he couldn't differentiate between an original PAN card and a colored photocopy of the same. उन्होंने ऐसा वीडियो क्लिप में बोला। He had to run from pillar to post for about three months to get his PAN card. Singh ने बोला कि उनको एक बार कॉल आती है ऑफिशियल से नाइनटीन अक्टूबर को कि आपको पे करना पड़ेगा around rupees three crore forty seven lakh. He said the officials told him, उन्होंने बताया कि किसी ने ना आपके नाम पर ये जो पैन नंबर है इसके बेसिस पर GST नंबर ले लिया है, उसके नंबर पर GST मतलब बिजनेस रन किया जा रहा है उस GST नंबर पर, और टर्नओवर दिखाई जा रही है ट्रेडर की अठारह उन्नीस की, वो rupees forty three crore forty four lakh thirty six thousand two zero one rupees. और इसी बेसिस पे GST नंबर गया हुआ है, GST में टैक्स पे हो रहा है कि नहीं हो रहा वो भी सब बात बात की है, बट टैक्स तो पे नहीं हो रहा। Singh said he was advised by the IT officials, ये एक अच्छी बात है, to get an FIR lodged as somebody had committed fraud impersonating him, कि उसके पैन कार्ड के बेसिस पर उनके पैन नंबर को यूज करके कोई बिजनेस चला रहा है, इसीलिए इनको डिमांड निकली है, बट उनका सपोर्ट किया गया कि आप एफआईआर लॉन्च कर दो। तो I believe आपको ये वीडियो काफी रेलेवेंट लगी होगी, इसका इंपॉर्टेंस समझ में आया होगा कि अगर आपके पास पैन कार्ड है तो चेकिंग करना जरूरी है। अगर आप किसी से आईटी रिटर्न फाइल करवा रहे हो तो प्लीज इंश्योर करो कि वो कहीं गलत तरीके से यूज तो नहीं हो रहा। आपको हमेशा इंश्योर करना है कि आप जब भी कोई आपसे पैन कार्ड मांग रहा है, कोई आपको क्रेडिट कार्ड वाले फोन करते हैं, तो आपको पूछना है कि हाँ पैन कार्ड चाहिए तो क्यों चाहिए, कुछ भी काम हो रहा है तो उसका रीजन पूछना है कि सामने वाले को पता लगे कि आपको इसकी इंपॉर्टेंस पता है। ऐसे ही कभी भी किसी को इंश्योर करके शेयर करके नहीं दे देना। आधार कार्ड कोई मांग रहा है तो उसको लास्ट के 4 डिजिट दो, क्योंकि अगर पा-, अगर उनके पास सारी चीजें हैं ना एक्चुअल में चेक करने की, तो लास्ट के 4 डिजिट से वो चेक कर सकते हैं। सो आई बिलीव आपको वीडियो काफी रेलेवेंट लगी होगी। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कर देना। Till then good bye.